जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज हम जिस स्टॉक्स का डिस्कशन करने वाले हैं उसका नाम है SBI card and payment services. जैसा कि आपने अभी देखा कि अमेजॉन पे सेल लगा हुआ था और अमेजॉन पे जो रिपब्लिक डे का सेल था उसमें साफ-साफ ये था कि अगर आपके पास एसबीआई कार्ड है और एसबीआई कार्ड से अगर आप पेमेंट करते हैं तो आपको 10% तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। जैसा कि मैं यहाँ पे दिखाना चाह रहा हूँ कि अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो अमेजॉन पे अभी आज सेल खत्म हुआ है, तो काफी लंबे टाइम तक सेल चला था कि अगर आप अमेजन से कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपको लगभग अच्छा खासा 10% से लेकर 15%, 20% तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। अब अगर ये 20%, 30% का डिस्काउंट देखने को मिलेगा तो जनरली लोग एसबीआई कार्ड यूज करेंगे, उस कार्ड को यूज करेंगे और जब कार्ड को यूज करेंगे, कार्ड से पेमेंट करेंगे तो आप समझ सकते हैं कि कितना हैवी पेमेंट हुआ होगा। और जब ये पेमेंट होगा तो उससे इस कंपनी की ग्रोथ होने की चांसेस क्या हो जाती है, यहाँ से बढ़ जाती है। अगर यहाँ पे बिजनेस बढ़ता है तो ये चीज यहाँ पे आने वाले टाइम पे चार्ट में भी देखने को मिलेगा और इसका स्टॉक्स ऊपर जाते हुए देखने को मिल सकता है। प्रेजेंट टाइम में अगर हम एसबीआई कार्ड्स पे आए तो जब से ये लिस्ट हुआ है, लिस्टिंग की जो प्राइस थी लगभग सात सौ चौबीस रुपए का था मार्च 2020 में, तो मार्च 2020 से लेकर अभी ये जनवरी चल रहा है, मान के चलते हैं कि अगर मार्च तक 24 तक उसी रेट पे रहता है तो लगभग चार साल का टाइम पीरियड बीत जाएगा। और चार साल में स्टॉक्स का फंडामेंटल तो बहुत ग्रो हुआ है। अगर हम यहाँ पे फंडामेंटल में आते हैं, 2020 से 2024 का टाइम पीरियड देखते हैं तो 9000 करोड़ का सेल्स था, यानी कंपनी 9000 करोड़ रुपए की रेवेन्यू जनरेट करती थी। अब 9000 करोड़ के सेल से लगभग कंपनी 15000 करोड़ से ऊपर का सेल्स जनरेट कर रही है। और यहाँ पे अगर दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आएगा, जब आपको दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आएगा तो ये जो टीटीएम है आराम से बढ़ के 16000 करोड़ से ऊपर का हो जाएगा। तो अगर ये 9000 करोड़ से 16000 17000 करोड़ के आसपास अगर टीटीएम चला जाता है, यानी 2024 का सेल्स चला जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि जो सेल्स है, टॉप लाइन जिसको हम बोलते हैं, उसमें 100% की गेन देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे बॉटम लाइन की बात करें, यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी लगातार बढ़ रहा है। अगर हम 2020 के नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो 1200 करोड़ था। क्या वो नेट प्रॉफिट लगभग 2400 करोड़ के आसपास देखने को नहीं मिल रहा है? यानी जो 1200 करोड़ का नेट प्रॉफिट था वो यहाँ पे 2300-2400 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। तो टॉप लाइन 100% का ग्रोथ तो दी भी है, साथ ही साथ बॉटम लाइन में भी 100% का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। लेकिन स्टॉक प्राइस जब से कंपनी आई है पिछले चार साल पहले 2020 में 724 के प्राइस पे था और अभी ये 740 745 के आसपास देखने को मिल रहा है। यानी जो प्राइस उस टाइम पे था 730, 720, 730 के आसपास, वही प्राइस आज भी देखने को मिल रहा है चार साल बाद भी, जबकि चार साल बाद फंडामेंटल 100% ग्रो हो चुके हैं। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे आपको, अ, यहाँ पर रिजर्व दिखाए तो 2020 में 4000 करोड़ का रिजर्व था, वो बढ़ के 10000 करोड़ का रिजर्व हो चुका है। तो रिजर्व भी बढ़े हुए हैं। अगर हम फिक्स एसेट्स की बात करें तो 311 करोड़ का फिक्स एसेट्स बढ़ के 519 करोड़ का फिक्स एसेट हो गया। तो फिक्स एसेट्स भी बढ़े हैं, रिजर्व भी बढ़े हुए हैं। अगर रिजर्व बढ़ रहा है, फिक्स एसेट्स बढ़ रहा है, कंपनी की रेवेन्यू बढ़ रही है, कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, लेकिन कंपनी का शेयर प्राइस उसी रेंज में देखने को मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे कंपनी का शेयर प्राइस देखें तो जो रेंज इसके आईपीओ के आसपास था वही रेंज हमें अभी भी देखने को मिल रहा है। सेम रेंज पे ये स्टॉक्स घूम रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे हम देखें कि जब जब स्टॉक्स इस रेंज में आया है अच्छी खासी बाइंग भी आई है। अगर आप यहाँ पे नोट करेंगे तो जब जब स्टॉक्स इस रेंज में आया है, देखिए यहाँ पे इस रेंज से तो नीचे गया था, लेकिन इस रेंज पे आने के बाद अच्छा खासा बाइंग आई, फिर से इस रेंज में आया अच्छी खासी बाइंग आई, इस रेंज में आया अच्छी खासी बाइंग आई, फिर से इस रेंज में आ रहा है। तो मेरे हिसाब से इस रेंज से यहाँ पे अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर यहाँ से अच्छी खासी बाइंग देखने को मिलती है तो यह स्टॉक्स इस रेंज तक जैसे यहाँ से भागेगा तो यह आराम से पहला जो इसका टारगेट निकल के आता है वो 941 के आसपास का देखने को मिलता है। अगर ये 941 को ब्रेक करेगा तो मेरे हिसाब से फिर इसका दूसरा टारगेट अपने लाइफ टाइम हाई को टच करते हुए देखने को मिलेगा, जो 1160-65 के आसपास देखने को मिल रहा है। मैं ऐसा बोल क्यों रहा हूं कि ये भागेगा ही भागेगा, यहां से जाना ही चाहिए, क्योंकि फंडामेंटल ऐसा बोल रहा है, फंडामेंटल ऐसा बोल रहा है कि यहाँ पे ग्रोथ होनी ही चाहिए। अगर स्टॉक्स है, देखिए रिस्क तो रहता ही है Stochkmarket में, हो सकता है छह महीने साल भर यहाँ पे और भी अभी इसी कंसल इसी जोन में ये फंसा रहे, लेकिन यहाँ से ग्रोथ तो मिलने वाला ही है। देखिए किसी भी स्टॉक्स को यहाँ से रिकमेंडेशन तो नहीं है, लेकिन आप अपने ड्यू डिलिजेंस का यूज करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि Stock Market कैसे बिहेव करता है। अच्छा, यहाँ से अगर हम ईयरली डाटा में देखें तो 2020 में 69.55% प्रमोटर होल्डिंग थी, जो कि 68% के आसपास देखने को मिल रही है। तो प्रमोटर ने बहुत ज्यादा स्टेक सेल नहीं किया है, केवल 1% की डाउन देखने को मिल रही है। एफआई जो 4% थे वो सबसे ज्यादा 9.37% देखने को मिल रहा है। डीआई जो 3.79% थे वो 16% के आसपास हो गए। पब्लिक जो 22-23% की थी अभी घट के 5% हो गई है। तो आप समझिए 95% इस कंपनी का हिस्सेदारी का 95% केवल और केवल जो प्रमोटर्स हैं, एफ आईज है, डी आईज है, उनके हाथ में है। रिटेल के हाथ में तो केवल 5 टू 6% की हिस्सेदारी है। तो यहां से इस स्टॉक्स को ऊपर ले जाने में देरी नहीं की जा सकती है। मेरे हिसाब से आने वाले एक साल में से डेढ़ साल के अंदर अंदर ये स्टॉक्स आराम से 100% का रिजल्ट, 100% का गेन अपने स्टॉक प्राइस में दे सकता है। लेकिन ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने ड्यू डिलिजेंस यूज करिएगा, अपनी सोच समझ यूज करिएगा। किसी भी स्टॉक्स को बाई या सेल करने के से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करिएगा। मेरे कहने पे किसी स्टॉक्स को बाई या सेल नहीं करना है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you so much.